South actor Ajith Kumar की action pack film Thunivu release हो चुकी है। Ajith Kumar साउथ के एक दमदार अभिनेता है जिन्होंने वेदालम और वलीमई जैसी कई और एक्शन पैक फिल्में दी है, इसलिए इन्हें साउथ में एक्शन हीरो के नाम से भी जाना जाता है। आज इस एक्शन हीरो की एक और फिल्म रिलीज हो चुकी है। फिल्म की कहानी बैंक रॉबरी पर आधारित है, जिसे अंजाम देने का काम अजीत करते हैं, यानी कि फिल्म अजीत नेगेटिव रोल निभा रहे हैं। अजीत के अलावा इस फिल्म में आपको मंजू वारियर, समुथाकनी, जॉन कोकेन और वीरा जैसे साउथ के और भी कई दिग्गज कलाकार अहम रोल निभाते दिखेंगे। दोस्तों, इस फिल्म का निर्देशन साउथ के प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक एच विनोद ने किया है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन दबा दे और वीडियो को कर दे लाइक। कहानी में दिखाया जाता है कि एक गैंग एक पुलिस अधिकारी की मदद से बैंक में अवैध रूप से जमा की गई बड़ी रकम चुराने का प्लान बनाते हैं। सब कुछ प्लान के अनुसार चलता है और बैंक में चोरी को अंजाम दिया जाता है, लेकिन इसी दौरान बैंक में डार्क डेविल यानी कि Ajith Kumar की एंट्री होती है, जो उस गैंग द्वारा बनाए गए प्लान को ही हाईजैक कर लेता है और बैंक पर उसका कब्जा हो जाता है। अब आगे जो होगा वो देखना आपके लिए काफी दिलचस्प होगा। अब अजीत ऐसा क्यों करते हैं, ये सस्पेंस फिल्म के क्लाइमैक्स में खुलता है। फिल्म की कहानी देखी देखी सी लगती है, ऐसा लगता है कि किसी पुरानी कहानी में एक्शन सीन्स का नया तड़का लगाकर स्क्रीन पर चिपका दिया हो। यहाँ निर्देशक कहानी को पकड़ने में असफल रहे, उन्होंने कहानी पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया है। वैसे फिल्म काफी हद तक मनोरंजक हो जाती है जब सस्पेंस फिल्म का अहम हिस्सा बन जाता है। फिल्म के एक्शन सीन कुछ हवा में शूट किए सीन लाजवाब लगते हैं। सिनेमेटोग्राफी बेहद उम्दा है, जो इस फिल्म का प्लस पॉइंट लगती है। फिल्म में Ajith Kumar का लुक काफी कमाल का है। अजीत ने एक खूंखार डेविल के किरदार में जबरदस्त एक्टिंग की है। इस फिल्म में उनकी एक्टिंग का लेवल अन्य फिल्मों से अलग था। इसमें उनका एटीट्यूड गंभीर लगता है। उनके किरदार की एंट्री के बाद पर्दे पर जान आ जाती है। अन्य कलाकारों ने भी अपने किरदारों में उम्दा प्रदर्शन किया है। फिल्म का बैकग्राउंड लाजवाब है, जो आपको खूब पसंद आने वाला है। कुल मिलाकर कहे तो यह एक अच्छी फिल्म है जिसे मनोरंजन के लिए देखा जा सकता है।